गोड मॉनिक, All India Radio और आस सवा के अनलेसिस में आप सवो का स्वागत है अगर All India Radio के अंदर निउज की बात करें तो मूडी के बारे में डिसकस किया गया है और एक छोटी और निउज है, डिसकस करेंगे देजद्सांतर के अंदर बात की गई है इसके बारे में यहीं पर डिसकस कर लेते हैं असल में बात ये की गई है इसके अंदर कि ये 1969 में पहली बात तो बना था इसके मेंबर है 57 के आसपास और इसमें भारत को इन्वेटेशन दिया गया था पार्टिसिपेट करने के लिए इसका हेड़कवाटर आवुधावी में है इसी के बारे में बात की गई है भारत रिपरजेंट किया है सुसमा सुराज गई थी और इन्होंने टेरिश्म के मुद्वे बात की है यही कंटेक्स है और कुछ खास नहीं है नेक्स्ट बात करें तो सुर्खियों के अंदर डेडियों पे आता है सांती सुरूब भटनागर के बारे बात करेंगे और नेक्स्ट इन्डेप्ट के अंदर विसेश के अंदर the big picture के अंदर सब के अंदर बात की गई है अभी मन्यू जो आए है उसके बारे में तो खास important point उसके अंदर नहीं है तो चलिए discussion start करते हैं पहली news हमारे पास यहाँ पर है यहाँ पर आप देख सकते हो US-based moody agency US-based moody agency है यह moody agency जो है सो rating देती है पहली बात US की एक moody agency है इंपोटेंट हो जाता है यह moody क्या है US की agency है जो credit rating देती है कहा है 7.3 के आसपास 2019-20 में growth rate रहेगा यह बाते अब किसे भी answer के अंदर means में use कर सकते हो यह विदेश मंत्री सुसरा सुराज organization of the Islamic corporation के बारे में हम जान रहें अच्छी तरह से क्या है नहीं है इसके बारे में next बात करें तो यहाँ पर एक और आपको term मिलेगा एक second यहाँ पर किदर गया SL में उसमें discuss किया गया है यहाँ पर यहाँ देखो यहाँ पर आप देख सकते हो चक्रवाती तुफान के तुरंत बाद यह आया था तो यहाँ पर जो है सो तो सुर्खियों के अंदर बात की गई है इसके अंदर बात की गई है सांती स्वरूप भटनागर के बारे में सांती स्वरूप भटनागर के बारे में बात करें तो यह जो पुरसकार है यह 9058 से दिया जा रहा है यह 9058 से दिया जा रहा है यह सांती स्वरूप एक बहुत ब Science Industrial Research जो इसका full form होता है ये CSIR ये 1942 में बना था आपको याद हो तो 1942 में बहुत important है CSIR जो body है ये बिल करके देती है असल में इन्होंने बहुत सारे सेक्टर में प्राइज दिया गया है तो सांती स्वरूब भटनागर प्राइज जो है 1958 से दिया जाता है ये बात ध्यान में रखने बारी बात है असल में ये पुरसकार उनको दिया जाता है जिन्होंने भारत में ही बहुत सारे सोध किये हो ये ने की बिदेश में जाकर के जैसे बहुत सारे Research इस तरह के होते हैं जिस Research के अंदर बहुत सारे कंट्री के भी योगदान होते हैं हर कंट्री मिल करके करता है जैसे एक्जामपल के तौर पे मैं दूँ आपको तो लीगो जो सबसे पहले डिटेक्ट किया गया था इसमें आपको बताओ भारत के बहुत सारे साइंटिस्ट है और भारत के लोग इतने इंटिलिजन्ट मतलब कह सकते हो आप लिख सकते हो कि भारत के योगता एतनी है कि USA और UK में जितने भी डॉक्टर्स हैं जैदे तर इंडियन हैं तो जाहिर सी बात है भारत अच्छा काम कर रहा है और दूसरा इसी के तरज पे भारत ने खुद का प्लान जो बना रखा है एक आपको याद हो तो ये तमिल नाडू के ठैनी में ठैनी में एक लीगो अब्जरवेट्री बनाने जा रहा है तो ये लीगो अब्जरवेट्री हमारा है ये भी प्रिलिम्स के हिसाब से इंपोटेंट होता है तो आज के नियूज में इतना ही था थैंक यू, थैंक यू